नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। आज हम बात करेंगे एक बड़ी खबर की जो हाल ही में global ncap ने Safer Cars for India program के तहत शेयर की है। Maruti Suzuki Dzire के नए और पुराने वर्जन की crash test रिपोर्ट सामने आई है। चलिए जानते हैं कैसे दोनों मॉडल्स इन टेस्ट्स में परफॉर्म करते हैं और नई Dzire की सेफ्टी रेटिंग क्यों इतनी खास है। Global NCAP ने दोनों मॉडल्स का चौंसठ किलोमीटर प्रति घंटा फ्रंटल ऑफसेट crash test और 50 किलोमीटर प्रति घंटा साइड मोबाइल बैरियर टेस्ट किया। पहले बात करते हैं नई Dzire की। इसे वयस्क सवारियों की सुरक्षा के लिए पाँच स्टार और बच्चों की सुरक्षा के लिए चार स्टार रेटिंग मिली है। ये मारुति की पहली कार है जिसे पाँच स्टार रेटिंग मिली है। क्या ये शानदार नहीं है? नई Dzire में आपको छह एयरबैग्स, इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी कंट्रोल और पैदल यात्री सुरक्षा स्टैंडर्ड रूप में मिलती है। यह सभी सीटों पर तीन पॉइंट सीट बेल्ट्स भी देती है और आइसोफिक्स एंकर पॉइंट्स स्टैंडर्ड हैं। टेस्ट में गाड़ी की संरचना और फुटवेल एरिया को स्थिर और मजबूत बताया गया है, जो और भी लोडिंग झेल सकती है। फ्रंटल टेस्ट में ड्राइवर डमी की छाती को मामूली सुरक्षा मिली, लेकिन साइड इंपैक्ट टेस्ट और पोल टेस्ट में वयस्क सवारियों को पूरी सुरक्षा मिली। बच्चों की सुरक्षा में 18 महीने के डमी को पूरी सुरक्षा मिली, जबकि तीन साल के डमी को सिर और छाती की सुरक्षा तो अच्छी थी, लेकिन गर्दन की सुरक्षा को बेहतर किया जा सकता है, विशेषकर पीछे की तरफ बैठने वाली सीट में। अब बात करते हैं पुराने वर्जन की। इसमें सिर्फ दो एयरबैग्स और एस्केप स्टैंडर्ड था। इसे वयस्क सवारियों के लिए सिर्फ दो स्टार और बच्चों के लिए दो स्टार रेटिंग मिली। क्रैश के बाद संरचना और फुटवेल एरिया को अस्थिर बताया गया। साइड इंपैक्ट टेस्ट में सुरक्षा कमजोर रही। पोल टेस्ट नहीं किया गया क्योंकि इसमें साइड हेड प्रोटेक्शन का ऑप्शन ही नहीं था। पुरानी Dzire में बच्चों के लिए पीछे की ओर बैठने वाले सीट का इस्तेमाल हुआ, आइसोफिक्स एंकर और सपोर्ट लेग के साथ। हालांकि डमी का सिर कार के इंटीरियर से टकराया और सभी सीट पोजीशंस पर तीन पॉइंट सीट बेल्ट्स की कमी के कारण रेटिंग कम रही। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है इन क्रैश टेस्ट्स के बारे में? कौन सी कार को आप global NCAP safety test में देखना चाहेंगे? हमें नीचे कमेंट्स में जरूर बताएं। और हाँ, अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर करना न भूलें। चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको हमारी सभी लेटेस्ट ऑटोमोटिव खबरें सबसे पहले मिलें। धन्यवाद और सुरक्षित रहें।